नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारी यूटूब चैनल SLG के हद में दोस्तों आज का दोर है जो की कोरोना का दोर चल रहा है और इसके अंदर कई सारे देश है जो की इसे प्रभावित हो रहे हैं और इसी बीच है हमें समय समय पर डबलू अचो की जो की भारत समेथ 62 देशों ने निस्पक्स जांस की मांग की है जो की वर्ड हैल्थ असेंबली की त्यंत्रुवी बेटग में प्रस्तावित किया जाना है तो आए बात करते हैं इस टॉपिक पर उससे पहले अगर आप हमारी चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब की कीजिए दोस्तों अभी जो है आज से ही यानि कि 18 तॉप में से डबलुच की यानि कि वर्ड हैल्थ असेंबली की जो मीटिंग है वो चल रही है और उस मीटिंग के अंदर जो डबलुच के द्वारा किये गए कारिये हैं जो भी चेताओं नहीं या जो डबलुच के द्वा गया है कि कोरोना रोकने के लिए डबलुच के कामों को और इसके दिये गई सीमा की जाच की जानी चीए जाच के लिए वर्ड हैल्थ असेंबली के सदस्यों की सला से एक चरण बद प्रिक्रिया अपनाने की मांग की गई है और यह जो है एक ही देस की नहीं बलकि काफी सार देसों की एक साथ मांगी गई है जो कि डबलुच के बैठक के अंदर बात हुई है इसकी चले बात करते हैं और शेलिया और यूरोपियन यूनियन कोरोना निये महामारी पर विश्व स्वास्त संगठ है यानि कि डबलुच के जवाब की निस्प जाच की मांग कर रहा है औ जवारिये में 30 देस बात का सुमर्थन कर रही है कि इस चीज की जाच होनी चाहिए जो डबलुच के दवारे कीये कये कार्यें है जो डिसीजन लिए गए है वह सही डिसीजन थी या इनकी कुछ समय समय पर जो है इनको जो है अपग्रेड किया गया है यह जो भी विपोर्ट दी जा रही है उसके बारे में जो है बात किये गई है वर्ल्ट हेल्थ असेंबले की तैंतरवी जो बैटिक है इसके अंदर जुड़ावए एक प्रस्ताव रखा जाएगा यह बैठक आज से शुरू होगी प्रस्ताव में कोरोना को रोकने के लिए किये गए डबलोच के कामों को और इसके लिए तै की गई समय सीमा की भी जांच क अपने जानी चाहिए महामारी शे निबटने के लिए अंतराश्टे इस तरह पर किये गए कामों से क्या अनुभव हासिल हुए इसकी समिक्सा की भी जांच की जानी चाहिए वर्ल्ड हैल्थ असेंबली डबलोचो का ही एक हिस्सा है चलि बात करते हैं कि किन-किन देसों ने इस प्रस्ताओं का समर्थन किया है तो इसके अंदर है यूरोपियन यूनियन के समर्थन के साथ पेस किये गई जांच प्रस्ताओं का समर्थन जो करने वाले देस है वो है जापान है ब्रिटेन न्यूजलेंड तक्षिन कोरिया ब्राजिल कैनेडा सामिल है वर्ल्ड श्वर्धन भी सामिल होंगे इस बैठक के दो दिन बाद यानि कि 22 मई को डबलो चो के एग्जेकुटिव बोर्ड की भी बैठक होगी और इसके अंदर भारत को डबलो चो के फेसले पर नेने लेने का नेने लेने वाले बोर्ड का प्रमुक मनाए जाएगा चलिए आगे बात करते हैं कि इसके अंदर जो जाच की मांग करने वाला सबसे पहला देश है वो कौन है तो उस्ट्रेलिया इस जाच की मांग करने वाला सबसे पहला देश है उस्ट्रेलिया पहला एसा देश है जिसने यह जाच करने के लिए मांग की थी कोरोना दुनिया भर में कैसे फैला और श्रेलिया के विदेश मंत्री मेरीन पैन ने पिछले महीने ये सवाल भी उठाया था और उन्होंने कहा था कि महामारी के फैलनी की जांच से अंतराश्टी इस तरबर अगली महामारी को बहतर धंग से रोकने और अपनी लोगों को सुरक्सित रखने में कैसे हमें मदद मिलेगी मुझे लगता है कि डबलो अचो को कोरोना फैल लिकी जांच की इजाज़त सिकारी को सिकार की रखवाली सोपने जैसा है तो इस तरह का जो स्टेट्मेंट है जो कि ओश्यले के विदेश मंतरी मैंनी पेंडने काहा था और इसी के बारे में डबलो अचो के सामने यह सवाल भी उठाया गया था तो दोस्तों यह था आज का वीडियो जिसके अंदर हमने जाए कि डबलो अचो की बैटिक के अंदर ह जो कि डबलो अचो के द्वारा लिए गये decisions है उनके बारे में चर्चा की गयी है और मांग की जा रही है अलग-अलग देसो के द्वारा कि जो डबलो अचोंन लिए गये है decision है वो सही है या उनके अंदर क्या क्या-क्या update मिले हैं किस तरह से चरणबत तरीके से कारिय किया नहीं किया गया और क्या इसके अंदर जो चाइना है उसका भी इसके अंदर हाथ है या नहीं है इस वाइरस को जनरेट करने में तो इसी सभी के बारे में एक जो है विस्तरत जानकारी हमने हासल की और जो इसका संपूर्ण फेसला जो कि 22 मई तक हमें देखने को मिल सकता है आमी जरू बताई धन्यवाद